नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Crack the Competition में। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम सामान्य ज्ञान का एक महत्वपूर्ण Practice Set आपके साथ डिस्कस करेंगे, जो कि हमारे आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। सभी क्वेश्चंस आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अपीयर होंगे और इनकी pdf के लिए आप हमारे telegram group या फिर व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों, Ssb constable tradesman की 1500 से अधिक वैकेंसियां रिलीज हो चुकी हैं। यह आपके लिए अच्छी खबर है। लगातार अपनी प्रैक्टिस जारी रखिए और इस सेशन में अंत तक बने रहिए। यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट और एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस मैंने इंक्लूड किए हुए हैं और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कर दीजिए। शुरू करते हैं दोस्तों आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, Which queen of Kakatiya dynasty ruled over Warangal, part of modern Telangana? तो वारंगल जो कि भी मॉडर्न तेलंगाना का पार्ट है, वहाँ पर काकतीय वंश की एक रानी ने राज किया। उनका नाम बताइए। तो उनका नाम है दोस्तों रानी रुद्रम्मा देवी। रानी रुद्रम्मा देवी ने वारंगल पर बारह सौ बासठ से बारह सौ नवासी तक राज्य किया। 1262 से 1289 ईस्वी तक यहाँ पर राज्य किया। काकतीय वंश साउथ indian एक डायनेस्टी थी, इसकी कैपिटल थी दोस्तों वारंगल। और रुद्रम्मा देवी के ऊपर साउथ में एक मूवी बन चुकी है और ये उनकी मूर्ति है। अगला प्रश्न है दोस्तों, What are the sub units of DNA known as? तो डीएनए की जो उप इकाइयाँ होती हैं, यानी कि जो उसकी सब यूनिट्स होती हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो डीएनए की सब यूनिट्स को कहा जाता है दोस्तों न्यूक्लियोटाइड, ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों अब न्यूक्लियोटाइड किससे मिलकर बने रहते हैं? तो न्यूक्लियोटाइड जो है दोस्तों ये फॉस्फेट ग्रुप, शुगर ग्रुप और एक इसमें नाइट्रोजनस बेस होता है। और जो इसके नाइट्रोजनस बेस होते हैं वो होते हैं दोस्तों adenine, cytosine, guanine and thymine. In base के नाम आप याद रखेंगे। दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि जो डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल है, आपने डीएनए इस प्रकार का देखा होगा, तो डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किनके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो वाटसन एंड क्रिक, ये दो साइंटिस्ट थे, इनके द्वारा 1953 में ये डबल हेलिक्स मॉडल प्रस्तुत किया गया था। और इसी मॉडल को प्रस्तुत करने के लिए इनको 1962 में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगला प्रश्न, Where was the Azad Hind Fauj founded? तो आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? तो दोस्तों आज़ाद हिंद फौज की स्थापना सिंगापुर में की गई थी, ऑप्शन नंबर ए। सबसे पहले 1942 में कैप्टन मोहन सिंह ने आज़ाद हिंद फौज की नींव रखी। Then उसके बाद नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने इसको आगे बढ़ाया। मेनली ब्रिटिशर्स से फाइट करने के लिए ये आर्मी बनाई गई थी।
अगला प्रश्न है दोस्तों, right to constitutional remedies comes under. तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार किसके तहत आता है? तो दोस्तों जो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ है वो हमारा फंडामेंटल राइट्स है। कौन सा राइट है? मौलिक अधिकार। और फंडामेंटल राइट्स के बारे में मैं अपनी जस्ट प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ, उसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर सजेशन में दे दूंगा। दोस्तों ये क्वेश्चन एग्जाम में रिपीटेडली पूछे जाते हैं, ठीक है, तो इनका कोई और अल्टरनेटिव नहीं है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। What is used to avoid the melting of ice? तो बर्फ़ को पिघलने से बचाने के लिए हम किस चीज़ का उपयोग करते हैं? तो बर्फ़ को पिघलने से बचाने के लिए दोस्तों हम जिलेटिन का उपयोग करते हैं। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, एसएससी के एग्जाम में रिपीटेडली पूछा जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? जिलेटिन। जिलेटिन में क्या होता है दोस्तों, हीट इंसुलेशन की प्रॉपर्टी होती है, जिसके कारण जो है ये जो बर्फ़ की जो मेल्टिंग पॉइंट होती है उसको क्या कर देता है, कम कर देता है। अगला प्रश्न है, Which one of the following metals is used in mobile phone batteries? तो मोबाइल फ़ोन बैटरियों में कौन सी धातु मुख्यतः उपयोग में लाई जाती है? तो दोस्तों जैसे कि आपने अपने मोबाइल फ़ोन बैटरीज देखी होंगी कभी, तो उनमें लिखा रहता है L I I O N. तो इसका अर्थ क्या होता है? लिथियम आयन बैटरीज। तो इसमें किसका उपयोग किया जाता है? लिथियम का उपयोग किया जाता है। तो option number D is right answer. अगला प्रश्न है, Majuli the largest river island in the world is located in. तो दुनिया का सबसे बड़ा, यहाँ से क्वेश्चन तो ये बन गया कि दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड कौन सा है, तो माजुली है। माजुली दोस्तों तो असम में है और कौन सी रिवर के ऊपर स्थित है? ब्रह्मपुत्र रिवर के ऊपर स्थित है। ठीक है, दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है माजुली और सबसे छोटा रिवर आइलैंड कौन सा है? उमानंदा। कौन सा है दोस्तों? उमानंदा। और उमानंदा कहाँ पर स्थित है? ये भी असम में स्थित है एंड ब्रह्मपुत्र रिवर के ऊपर स्थित है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। अगर एग्जाम में आएगा तो बिल्कुल भी कंफ्यूज मत करना। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, Musi and Bhima are tributaries of. जो मूसी और भीमा रिवर्स हैं वो किस नदी की ट्रिब्यूटरीज हैं या फिर सहायक नदीज हैं? तो दोस्तों ये कृष्णा रिवर की जो है सहायक नदी है। ठीक है, जो मूसी, भीमा, तुंगभद्रा, मालप्रभा और घाटप्रभा, ये सभी रिवर्स जो हैं कृष्णा की सहायक नदी हैं। और जो अलमट्टी डैम है दोस्तों, अलमट्टी डैम भी कृष्णा रिवर के ऊपर ही बना हुआ है। ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसको ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, the optical phenomena that is primarily responsible for observation of rainbow on a rainy day. तो किसी भी रेनी डे में जब हमको रेनबो यानी कि इंद्रधनुष दिखाई पड़ता है तो इसके लिए कौन सी प्रकाशीय घटना जिम्मेदार है? दोस्तों जब जो रेन ड्रॉप्स होती हैं उनके ऊपर सूर्य की किरणें पड़ती हैं तो रेनबो बनता है, और रेनबो हमेशा सन के अपोजिट डायरेक्शन में बनता है। ठीक है, सूर्य के अपोजिट डायरेक्शन में हमेशा रेनबो बनता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। और इसके लिए जो है तीन घटनाएं काम करती हैं। एक तो डिस्पर्सन, जो कि यहाँ पर ऑप्शन में दिया हुआ है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, डिस्पर्शन। और जो दूसरी है दोस्तों रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन की बात नहीं कर रहा हूँ, रिफ्रैक्शन यानी कि अपवर्तन। और तीसरा है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ठीक है, एक है डिस्पर्शन, दूसरा है रिफ्रैक्शन और है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन या फिर पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ये तीन घटनाएं जो हैं दोस्तों रेनबो के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। ठीक है, तो इसमें सिर्फ एक घटना का वर्णन है, यानी कि प्रकीर्णन, प्रकाश के प्रकीर्णन से भी ये जो है रिस्पॉन्सिबल करती है। तो option number C is right answer. अगला प्रश्न है the folk dance of Meghalaya. तो मेघालय का लोक नृत्य कौन सा है दोस्तों? लोहो जो है वो मेघालय का लोक नृत्य है। और एक नॉकक्रैम डांस, नॉकक्रैम ये भी जो है मेघालय का बहुत फेमस फोक डांस है। कैपिटल जो है शिलोंग है मेघालय की। यहाँ के सीएम है कोनराड संगमा और गवर्नर हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट गवर्नर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तथागत रॉय। कौन है दोस्तों? तथागत रॉय। इसका राइट आंसर है option number B, Loho. What is the minimum age of the candidate for the post of vice president? तो उपराष्ट्रपति पद के लिए किसी उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो 35 ईयर होनी चाहिए। आर्टिकल 66, आर्टिकल 66 के अनुसार 35 ईयर होनी चाहिए उपराष्ट्रपति के लिए एज। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का चेयरमैन होता है दोस्तों, और भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, और प्रेजेंट राष्ट्रपति हैं, सॉरी उपराष्ट्रपति हैं श्री एम वेंकैया नायडू। ठीक, अगला प्रश्न है the term brown air is used for. तो ब्राउन एयर नाम का शब्द जो है वो किसके लिए यूज किया जाता है? तो प्रकाश रासायनिक धुंध यानी कि फोटोकेमिकल स्मॉग के लिए हम ब्राउन एयर का उपयोग करते हैं। दोस्तों फोटोकेमिकल स्मॉग में एक तो ओजोन पाई जाती है ओ थ्री, और उस उसके बाद इसमें पाई जाती है आपकी पेरोक्सी एसिटाइल नाइट्रेट पेन, और सोलर रेडिएशन इसमें इन्वॉल्व होती हैं, जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत हार्मफुल होती है। अगला प्रश्न है बेल मेटल। बेल मतलब घंटी, जिस मेटल से घंटियां बनाई जाती हैं। स्कूल में आपने घंटी देखी होगी या फिर बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में तो आजकल सायरन लगते हैं, लेकिन पहले से बेल लगती थी, घंटियां लगती थी, और मंदिरों में जो घंटियां लगती हैं वो होती है बेल मेटल। तो बेल मेटल किससे बनाया जाता है? तो वो बनाया जाता है दोस्तों टिन एंड कॉपर से, ताकि जो साउंड है वो क्लियर आए। ठीक है ना, साउंड क्या है, क्लियर आए। इसमें टिन जो है दोस्तों 22% और कॉपर 78% होता है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, bell metal is an alloy of tin and copper.
Which Sikh Guru initiated the Khalsa? तो किस सिख गुरु ने खालसा की शुरुआत की? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में रिपीटेडली पूछा जाता है। तो दोस्तों गुरु गोबिंद सिंह जी ने, जो कि लास्ट लिविंग सिख गुरु थे, उन्होंने क्या की थी? खालसा पंथ की शुरुआत की थी। कब? 1699 में। फर्स्ट सिख गुरु कौन थे जिनने सिख धर्म की स्थापना की? वो थे गुरु नानक देव। ठीक है, अगला प्रश्न है, पशुओं में हीमोग्लोबिन के सदृश पौधों में कौन सा अणु होता है? Which molecule in plants is similar to haemoglobin in animals? यानी कि जैसे कि एनिमल्स में हीमोग्लोबिन होता है तो उसी प्रकार प्लांट्स में क्या होता है? क्लोरोफिल होता है। ऑप्शन नंबर सी। हीमोग्लोबिन क्या करता है? हमारी बॉडी में ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन करता है, तो उसी प्रकार क्लोरोफिल भी प्लांट्स में यही कार्य करता है। किसकी मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त जमा नहीं होता है? दोस्तों हिपेरिन जो है एक एंटीकोगुलेंट एजेंट या फिर ब्लड थिनर एजेंट होता है जो हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट होता है, जिसके कारण कि हमारा ब्लड जो है वो कोगुलेट नहीं होता है, ब्लड जमता नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Heparin, H E P A R I N, heparin. Okay, तो दोस्तों ये थे हमारे आज के प्रश्न। Thanks for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अधिक से अधिक अपने ग्रुप्स में शेयर कर दीजिए, ताकि जितने भी एस्पायरेंट हैं उनको सभी को इन क्वेश्चंस का, इन वीडियोस का फ़ायदा मिले। थैंक यू। जय हिंद, जय Bharat, have a nice day.